Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको इस वीडियो में इस तरीके के stand collar या यूं कह लीजिए नेहरू कॉलर की cutting और stitching करना बताएंगे। इसकी cutting और stitching को हमने step by step करना बताया है, तो हमारे वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक share करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए हम इसकी cutting और stitching करना शुरू कर लेते हैं। इस तरीके का पैटर्न बनाने के लिए सबसे पहले आपको चोली की cutting करनी है। चोली की cutting आपको फ्रंट साइड से ओपन रखते हुए cutting करनी है। मैंने भी यहाँ पर अपनी चोली की cutting कर ली है और इसे मैंने फ्रंट साइड से ओपन रखा है। cutting करते वक्त आपको फ्रंट साइड में कुछ मार्जिन लेना है। मैंने भी यहाँ पर देखिए फैब्रिक का कुछ मार्जिन लिया है। आपको कितना मार्जिन किस साइड में लेना है वो जान लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर जो फैब्रिक पर मार्किंग की है ये हमारे फैब्रिक का उल्टा साइड है और जो हमारा ये वाला साइड है ये फैब्रिक का सीधा साइड है। तो मैंने यहाँ पर देखिए फैब्रिक पर ऑलरेडी लिख लिया है। जब हम इसे सीधा करेंगे तो हमारा कौन सा पोर्शन किस साइड में जाएगा। तो मेरा ये वाला जो पोर्शन है ये मेरा होगा लेफ़्ट साइड और ये वाला जो मेरा पोर्शन होगा राइट हैंड साइड का। तो इस तरीके से आपको मार्किंग कर लेनी है ताकि आपको आगे कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पर जो फ्रेंड्स मेरा फैब्रिक है वो चिकनकारी वाला है। तो मैंने यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए एक लाइन ड्रॉ की है जो कि मैंने अपनी इन बूटियों को बिल्कुल सटा कर की है। तो मैंने इस बूटी से यहाँ आगे की तरफ देखिए लेफ़्ट हैंड साइड की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ से इस बूटी से आगे की तरफ तकरीबन सवा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। अब हम राइट हैंड साइड की बात करते हैं तो इस बूटी से हमने यहाँ पर तकरीबन पौने दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। तो इस तरीके से आपको मार्जिन लेना है। अब इसके बाद में फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिप कट की है। इस स्ट्रिप की लेंथ हमने इसकी लेंथ से थोड़ी सी ज़्यादा ली है, बट इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने यहाँ से ली है तकरीबन साढ़े तीन इंच। सबसे पहले हम यहाँ पर राइट हैंड साइड वाले पोर्शन को stitch करेंगे। इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इसे एक बार फोल्ड करने के बाद में हम दोबारा इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो फ्रेंड्स यहाँ पर कॉर्नर की stitching लगाते हुए इसे stitch कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप यहाँ पर एक कच्ची सिलाई लगाने के बाद में इसे तुरपन भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर पाँच नंबर की कच्ची सिलाई लगा ली है और एक सिलाई मैंने यहाँ पर बिल्कुल कॉर्नर पे लगाई है। ये सिलाई हमारी तीन नंबर की सिलाई है। ये हमारा लेफ़्ट हैंड साइड वाला पोर्शन है। मार्किंग वाला जो साइड है वो आपको नीचे की तरफ इस तरीके से रखना है। मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले मार्किंग कर कर बताऊंगी कि यहाँ पर जो हम stitching लगाने वाले हैं वो किस शेप में लगाने वाले हैं। मैं ये आपको मार्किंग इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि हमने यहाँ पर पट्टी किस तरीके से stitch की है, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो फैब्रिक है वो ब्लैक कलर का है और थ्रेड भी हमारा सेम कलर का है। इस तरीके से हमने यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है। अब ऊपर की तरफ हम देखिए यहाँ पर एक शेप क्रिएट करेंगे। जिस तरीके की हम यहाँ पर शेप क्रिएट कर रहे हैं stitching भी हमें ठीक उसी तरीके से यहाँ पर लगानी है।
अब आपको यहाँ पर अपनी पट्टी लेनी है और उसे इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है और जिस तरीके से हमने यहाँ पर मार्किंग की है ठीक उसी मार्किंग के अकॉर्डिंग इस पट्टी को स्टिच करना है। बाद में हम यहाँ पर एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसे हम कट कर कर हटा देंगे। और यहाँ पर देखिए हमने जिस तरीके से मार्किंग की थी ठीक उसी प्रकार से stitching की है। और अब हम यहाँ पर एक कट लगाएंगे। कट को इस तरीके से लगाना है कि आपकी stitching कट ना हो। और यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके से कट लगा लिया है। और यहाँ से हम देखिए कॉर्नर से ये एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे और ये देखिए अंदर की तरफ इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमें इस तरीके से इसे फोल्ड करना है। कॉर्नर को अच्छी तरीके से इस तरीके से आप निकाल लीजिए। इस तरीके से आपको पट्टी को पलटना है। पलटने के बाद में फ्रेंड्स आपको सबसे पहले इस पर प्रेस कर लेनी है। प्रेस करने के बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कॉर्नर की एक stitching लगानी है। कॉर्नर की stitching लगाने के बाद में आपको एक stitching जो हमने यहाँ पर लाइन ड्रॉ की थी उस लाइन के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें stitch करनी है। इस तरीके से आपको पट्टी को stitch करनी है। तो मैंने यहाँ पर देखिए पट्टी को इस तरीके से stitch कर लिया है। अब फ्रेंड्स जब हम देखिए यहाँ पर इसे उल्टी साइड में इसे टर्न करते हैं तो ये वाला जो एरिया है हमारा एक्सेस है, तो इस वाले एरिया को आपको कट नहीं करना है। यहाँ पर आपको तुरपन करते हुए इसे सेट कर लेना है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स हमने फ्रंट पार्ट के दोनों पोर्शन को stitch कर लिया है। अब हम चोली का जो बैक पार्ट है और फ्रंट पार्ट है उन्हें हम यहाँ पर कंधे से stitch करते हुए जोड़ लेंगे। मैंने चोली के दोनों पार्ट को कंधे से stitch करते हुए जोड़ लिया है। अब हम फ्रेंड्स अपनी चोली में stand collar लगाने के लिए यहाँ पर कॉलर कट करेंगे। कॉलर कट करने के लिए मैंने यहाँ पर पेपर कैनवास लिया है। ये पेपर कैनवास वो वाला कैनवास है जो जेंट्स जो शर्ट होती है उसमें जो कॉलर बनती है उसके लिए यूज़ किया जाता है। वो वाला मैंने यहाँ पर पेपर कैनवास लिया है, पेस्टिंग ली है। कॉलर कट करने के लिए चोली के गले की गोलाई नापनी होगी। सबसे पहले हमें यहाँ पर चोली के दोनों पार्ट को इस तरीके से हमें मिलाना है और यहाँ पर हमें इस तरीके से इंची टेप को रखना है और इसे इस तरीके से धीरे-धीरे हमें इस तरीके से इंची टेप से इसकी गोलाई नापनी है। इसकी जो गोलाई है वो हमारी वन साइड की है और जब हम इसकी कॉलर कट करेंगे तो उसे हमें डबल में कट करना है। यहाँ पर देखिए जो ये मेरी पेपर पेस्टिंग है इसे मैं इस तरीके से डबल फोल्ड कर कर बिछाऊंगी। आपको भी डबल फोल्ड करके बिछाना है। यहाँ पर सबसे पहले आप एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए। लाइन ड्रॉ करने के बाद में आपको इस तरीके से पेपर पेस्टिंग को नापना है। जितनी आपकी वन साइड से गले की नाप थी उससे आधा इंच आपको एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग लेनी है। अब जितनी हमारी गले की वन साइड की नाप है वो हम यहाँ लगा लेंगे। अब हम यहाँ पर कॉलर की चौड़ाई का मार्किंग करेंगे। हमारी यहाँ पर कॉलर की चौड़ाई हम रखने वाले हैं एक इंच एक सूत। इस तरीके से अब हम यहाँ पर तीन इंच का मार्किंग करेंगे और इस मार्किंग से हम यहाँ पर देखिए कर्व शेप लगाएंगे। इस तरीके से हमें कर्व शेप लगाना है।
कर्व शेप लगाने के बाद में फिर से हम यहाँ पर एक इंच एक सूत का इस तरीके से कर्व शेप लगाएंगे और इस मार्किंग को हम वापस इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। मार्किंग करने के बाद में आप देखिए जो हमारा ये राउंड शेप है इसकी नाप और जो हमने यहाँ पर ये नाप लगाई थी इसकी नाप में डिफरेंस हो जाता है, क्योंकि जब हम इसे कर्व करते हैं तो यहाँ पर कर्व करने से इसका जो ये वाला एरिया है ये बढ़ जाता है। तो अब हम यहाँ से देखिए जितनी हमारी कॉलर की नाप थी उतनी हम यहाँ पर इस तरीके से मेजरिंग टेप को इस तरीके से रखेंगे। और यहाँ देखिए ये अभी फ़िलहाल फिक्स आ रहा है, लेकिन कई बार क्या होता है ज़्यादा राउंड देने से यहाँ पर जो इसका ये वाला एरिया है ये बढ़ जाता है। तो इस तरीके से आपको नापना होता है। ये मैंने नाप लिया। नापने के बाद में आप चाहें तो यहाँ पर इस तरीके से कॉलर को रख सकते हैं या आप यहाँ पर इस तरीके से शेप देते हुए कॉलर को रख सकते हैं। इस तरीके से मैंने यहाँ पर राउंड शेप लगा लिया है। अब मैं इसे कट करूँगी। यहाँ पर जो मार्किंग की है हमें उसी मार्किंग पर इसे कट करना है। एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए हमें कोई cutting नहीं करनी है। इस तरीके से हमने कॉलर को कट कर लिया है। अब हम इस कॉलर को प्रेस की सहायता से अपने फैब्रिक के ऊपर इसे चिपका लेंगे। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, हमने प्रेस की सहायता से इस पेपर पेस्टिंग को फैब्रिक के ऊपर इस तरीके से चिपका लिया है। चिपकाने के बाद में देखिए हमने जो नीचे की तरफ का जो ये राउंड एरिया है यहाँ पर हमने फैब्रिक को ऊपर की तरफ फेविकोल से इस तरीके से चिपकाते हुए इसे सेट कर लिया है। चूँकि फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर ये वाला जो फैब्रिक है जिस पर हमने पेपर पेस्टिंग को चिपकाया है ये चिकनकारी एम्ब्रॉयडरी वाला फैब्रिक है, तो मैं यहाँ पर अंदर की तरफ जो फैब्रिक यूज़ करूँगी वो प्लेन यूज़ करूँगी। तो मेरे पास कोई फैब्रिक नहीं था ब्लैक कलर का प्लेन, तो मैं यहाँ पर ये वाला फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग फैब्रिक को यूज़ करें। तो सबसे पहले आप देखिए इसे इस तरीके से रख लीजिए। इसे इस तरीके से रखने के बाद में जो आपका ये पेपर पेस्टिंग वाला जो फैब्रिक है जिस पे आपने पेपर पेस्टिंग को चिपकाया था इसे इस तरीके से रख लीजिए। रखने के बाद में इसे इसी के अकॉर्डिंग कट कर लीजिए। जिस शेप में हमने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग को कट किया है ठीक उसी शेप में हम यहाँ पर पेपर पेस्टिंग को स्टिच करेंगे। stitching लगाते वक्त हम यहाँ पर कॉलर के दोनों तरफ ये जो कॉर्नर्स हैं यहाँ पर हम एक एक सूत का गैप छोड़ते हुए stitching लगाएंगे। तो इस तरीके से हमने दोनों तरफ आगे की साइड एक एक सूत का गैप छोड़ते हुए इसे स्टिच कर लिया है। अब हम यहाँ पर stitching का मार्जिन रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर कर हटा देंगे।
अब हम इसे एक बार डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद में इस पर हम सेंटर का कुटका लगाएंगे। कुटका लगाने के बाद में हम इसे पलट लेंगे। अब हम अपनी चोली लेंगे जिस पर हमें कॉलर स्टिच करनी है। तो ये देखिए चोली को हम यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे। ये जो सीधा साइड है चोली का हम नीचे की तरफ रखेंगे, क्योंकि जो हमारी कॉलर का फिनिशिंग वाला एरिया है वो हमारा ऊपर की तरफ आना चाहिए। तो हम इसे इस तरीके से लेंगे चोली को। और यहाँ पर देखिए जो हमने यहाँ पर एक सूत का जो यहाँ पर दबाव छोड़ा था, यहाँ पर एक सूत का वो जो दबाव है हम यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर बिल्कुल इस तरीके से stitching लगाएंगे। जितना हमने मार्जिन लिया था stitching के लिए वो मार्जिन हम पूरा stitching में स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर इसे स्टिच कर लिया है एक बार। और ये देखिए जो धागा है वो आपको कट कर देना है। आप देखिए यहाँ पर हमें इसे इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करना है और जो हमारा ये फिनिशिंग वाला कॉलर का जो पार्ट है नीचे वाला, इसे हमें इस तरीके से अंदर की तरफ प्रेस करते हुए इसे इस तरीके से ऊपर की तरफ हमें अरेंज करना है। और अब देखिए हम यहाँ पर बिल्कुल कॉर्नर पे stitching लगाते हुए इसे स्टिच करेंगे। इस तरीके से हमने यहाँ पर कॉलर को फाइनली स्टिच कर लिया है। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो अपनी स्टैंड कॉलर लगाकर चोली तैयार की थी उसमें मैंने आस्तीन लगा ली है और नीचे यहाँ पर घेरा अटैच करके एक ब्यूटीफुल ड्रेस तैयार कर ली है। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो मैंने ये ओपन छोड़ा था जहाँ पर हम हुकाई लगाने वाले थे, वहाँ पर मैंने देखिए यहाँ से तकरीबन यहाँ तक की जो लेंथ है यहाँ पर नेक की वो आठ इंच मैंने इस तरीके से ओपन छोड़ा है और बाकी को मैंने पैक कर दिया है। और मैं बाकी पे पूरे पे यहाँ पर हुक नहीं लगाने वाली हूँ। आप चाहें तो पूरे पे हुक लगा सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ पर इस तरीके से पैक करके भी इतने में हुक लगा सकते हैं। और ये हुक लगाने के बाद में यहाँ पर देखिए मैं कुछ डेकोरेटिव यहाँ पर ये बटन्स हैं वो मैं यहाँ पर अटैच करूँगी इस तरीके से। आप भी यहाँ पर कुछ डेकोरेटिव कुछ लगाना चाहते हैं बटन्स फ्लावर्स, तो वो आप लगा सकते हैं। और इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स कॉलर लगाकर जो हमने चोली बनाई थी उससे आप एक बहुत ही प्यारी ब्यूटीफुल ड्रेस बना सकते हैं। फ्रेंड्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स हो कॉलर लगाने में तो आप हमें कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। हम फिर आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।